क्या आप अपने व्यापार में 2000 का नोट इस्तेमाल करते हैं? क्या भारत सरकार ने फिर से demonetization कर दिया है? अब इतने सारे 2000 के नोट का क्या करें? इस नोट बंदी से हम जैसे छोटे बिजनेसेस पर क्या असर पड़ेगा? क्या आपको फिर से बैंक के बाहर लंबी चोड़े लाइन लगानी पड़ेगी? इन सारे सवालों का जवाब हम आपको देंगे अगले 3 मिंटों में इंडिया में 2000 का नोट नवेंबर 2016 में लाया गया था पर 19 मई 2023 को भारत सरकार ने इसे बैन कर दिया ये नोट 500 और 1000 के नोट बंद करने के बाद उनकी जगा लेने के लिए लाया गया था तो जब सारे 500 और 1000 के नोट भारत सरकार ने वापस ले लिये थे और बाकिके नोट भारत के अर्थ व्यवस्ता के लिए काफी थे तभी साल 2018-19 में RBI में 2000 के नए नोट्स बनाने बंद कर दी इसके बारे में और बात करने से पहले जल्दी से चानल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूले इन 2000 के नोट्स को 4-5 साल में इस्तमाल करने का निर्धारित समय दिया गया था जिसे पार करने के बाद मार्केट में 2000 के नोट्स अभी जादा इस्तमाल नहीं किये जाते हैं और दूसरे डिनॉमिनेशन के नोट्स देश की अर्थ विवस्था के लिए काफी है ये सब ध्यान में रखते हुए Clean Note Policy के माध्यम से Reserve Bank of India ने 2000 के नोट्स वापस लेने का फैसला किया ये नोट बंदी नहीं बलकि नोट वापस ही है जो भ्रष्टाचार के खिलाफ एक Surgical Strike है अगर आपके पास 2000 के नोट्स है तो हम आपको उनके साथ क्या करना है ये बताते है भारत सरकार ने 23 में से लेकर 30 सितंबर तक का समय दिया है अपने 2000 के नोट्स को बैंक में Deposit करने के लिए आप किसी भी बैंक में एक बार में 20,000 रुपय यानि 2000 के 10 नोट्स ही वापस कर सकते है आप अपने नोट्स बैंक में जमा करके दूसरे नोट्स एक्स्चेंज में ले सकते है तो ये नोट वापसी 2000 वाले Demoratization जैसी बिलकुल नहीं है यहां आपको चार महीने का समय दिया गया है पर 2000 के नोट्स को मारकेट से निकालने से हम जैसे आम जनता और छोटे बिजनसेस पर क्या असर पड़ेगा चलिए ये जानते है 2000 के नोट्स की कीमत जो आज देश भर में इस्तमाल हो रही है वो 3.5 लाग क्रोर है जो भारत के करंसी सर्कुलेशन का 10.8% है जबकि 2016 में demonetization के वक्त 500 और 1000 के नोट्स की संख्या 86% थी जिससे समझ आता है कि 2000 के नोट्स की संख्या कम होने से देश पर इस नोट वापसी का इतना प्रभाव नहीं होगा जिसके दो कारण है दूसरे नोट्स जैसे कि 500, 200 या 100 के नोट्स देश में काफी मात्रा में हैं जो 2016 में नहीं थे दूसरा ये कि दुकानों पर QR कोट के इस्तमाल से आजकर लोग कम मात्रा में cash payments करते हैं भारत के पुर्फ Chief Economic Advisor कृष्णमूर्ति सुब्रमनियम ने 2000 के नोट बैंड की घोशना पर ये कहा है कि आम आदमी पर इस नोट वापसी का इतना असर नहीं होगा क्योंकि आजकर लोग Digital Transactions का काफी इस्तमाल करते हैं Yubica Single जो Quantico Research में एक Economist है उन्होंने कहा है कि Agriculture, Construction जैसे सेक्टर्स के छोटे बिजनसेस को इस नोट वापसी के कारण कुछ समय के लिए थोड़ा कष्ट जैसे की लेंदेन में रुकावट हो सकती है और इस नोट को देश में अचानक बंद करने की वज़े से देश की अर्थ विवस्ता को शायद थोड़े समय के लिए असुविदा होगी Manufacturing और Real Estate जैसे Industries में जो Cash का लेंदेन करते हैं उन्हें थोड़े समय के लिए मुश्किलों का सामना करना पड़ेगा पर बाकी के नोट काफी होने के कारण इसका लंबे समय तक प्रभाव नहीं होगा किसानों और किराना स्टोर्स को भी 2000 के नोट के साथ लेंदेन करने में दिक्कत होगी जिससे व्यपार में कठिनाया आ सकती है उन्हें Digital Payment का इस्तमाल करना होगा जिसके लिए उन्हें UBI ID, QR Codes और Bank में खाता खोलना होगा जिससे Suppliers और Wholesalers के साथ प्यापार करना आसान होगा इन सारी बातों को देखा जाए तो हम कह सकते हैं कि RBI ने 2000 रुपे के नोट को बैन करने का फैसला देश को भ्रष्टाचार और काले धन जिससे समस्याव को खतम करने के लिए लिया गया है इससे हमें कुछ समय के लिए थोड़ी समस्या तो जरूर होगी पर बढ़ते Digital Transactions और छोटी संख्या वाले नोट्स देश में काफी होने की वज़े से हम जैसे आम आदमी पर उतना असर नहीं पड़ेगा फिर भी हम आपको यही सला देंगे कि आप RBI की बात माने और तुरंत बैंक्स में अपने 2000 के नोट्स को जमा करें तो आज के लिए बस इतना ही हमें कॉमेंट सेक्शन में जरूर बते आए कि आप अगली वीडियो किस विशर पर देखना चाहते है सी यू नेक्स टाइम नमस्ते